नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। फाइनली TVS Motor Company ने अपना Jupiter 125 सीसी में लॉन्च कर दिया है और आज हम इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं कि TVS Jupiter 125 सीसी में कौन-कौन से colours आते हैं। देखिए, अभी बताया गया है कि चार colours आ जाते हैं यहाँ पर, और जो कि ये है ग्रे कलर, यहाँ पर मैट फिनिश में आपको देखने को मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको ये स्टारलाइट ब्लू कलर है, आ, ये यहाँ पर देखने को मिल जाता है, और ये जो नया कलर है यहाँ पर ये ऑरेंज कलर आ जाता है। हालांकि अभी क्या है कि वाइट कलर कंपनी ने बताया, लेकिन अभी यहाँ पर रिवील नहीं किया गया है वाइट कलर, तो टोटल चार कलर का ऑप्शन हो जाता है। कलर काफ़ी ज़्यादा फंकी हो जाते हैं, काफ़ी अट्रैक्टिव पेंट यहाँ पर यूज़ किया गया है। और अगर मैं features की बात करूँ तो अब क्या, अब क्या है कि यहाँ पर एक सबसे अट्रैक्टिव चीज़ हो जाती है कि यहाँ पर आ, डबल हेलमेट रखने की जगह मिल जाती है। तो यहाँ पर क्या है कि जैसे ये फुल फेस हेलमेट है और आप आराम से यहाँ पर डबल हेलमेट रख सकते हो, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी हो जाती है। TVS Jupiter पहले से भी स्पेस के मामले में काफ़ी बेहतर था। तो यहाँ पर क्या है कि जैसे यहाँ पर दो हेलमेट आराम से आ जाते हैं, अगर आपको बैग वगैरह बड़ा कुछ रखना है वो भी रख सकते हैं। इवन यहाँ पर देखिए लाइट भी जल रही है, तो जैसे रात के समय आप इसको यूज़ करते हैं तो ये चीज़ें हो जाती हैं। इसके अलावा दोस्तों एक चीज़ कंपनी ने काफ़ी अच्छी रखी है कि पेट्रोल के लिए अब आपको क्या है पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है, अब आपको ये आगे की तरफ ही मिलता है और इसको आप सिंपली क्या है कि यहाँ से ऑपरेट कर पाते हैं आगे से ही, और यहाँ पेट्रोल फिलअप करा पाएंगे। फाइव लीटर का फ्यूल टैंक दिया गया है। फ्यूल टैंक भी कंपनी ने नई जगह रखा हुआ है, यानी इंस्टॉल किया है। यहाँ पर जो है कंपनी ने फ्यूल टैंक दे दिया है, तो फाइव लीटर का फ्यूल टैंक आ जाता है। यहाँ पे बीच में आ जाने से एक चीज़ और है कि बैलेंसिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो जाएगी। दोस्तों इसके अलावा क्या है कि अगर मैं इनर पैनल की बात करूँ तो यहाँ पर देखेंगे आप अंदर बॉडी कलर में इनर पैनल भी देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से क्या है कि scooter अंदर की तरफ से, अंदर की तरफ भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हो जाता है। इवन जो यहाँ पर आप अगर आप नज़र डालेंगे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पर तो यहाँ पर एनालॉग प्लस डिजिटल में दिया गया है। यहाँ पर डिजिटल मीटर पे काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हो जाती है, जैसे कि कितना माइलेज दे रही है, कितना पेट्रोल बचा हुआ है, जितने जितना पेट्रोल बचा हुआ है उसमें ये कितने रेंज तक जाएगी, लो फ्यूल इंडिकेटर का दिया गया है। और इसके साथ में यहाँ पर डिफरेंट इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। इंटेलिगो फीचर भी दिया गया है, जिससे क्या है कि अगर आप ट्रैफिक में होते हो तो लगभग 10 सेकंड बाद ऑटोमेटिक ये scooter बंद हो जाता है। आपको सिंपल सा है, आपको ब्रेक लेनी है और थ्रॉटल ले लेना है। थ्रॉटल जैसे ही आप लेंगे तो ये scooter अपने आप स्टार्ट हो जाएगा। ये चीज़ भी एक फीचर आ जाता है। इसके अलावा दोस्तों एक क्या है कि कंपनी ने यहाँ पर जो साइड पैनल है उन साइड पैनल्स पे कंपनी ने मेटल रखा है। जो फ्रंट फेंडर है वो भी यहाँ पर मेटल का आ जाता है और डायमंड कट एलॉय व्हील देखने को मिल जाते हैं, जिसकी वजह से क्या है कि जब ये रोड पे चलेगा तो रोड प्रेजेंस काफ़ी बेहतर हो जाएगी। टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आ जाते हैं, फ्रंट और रियर दोनों पे 12 इंचेस के यहाँ पर टायर दिए गए हैं, काफ़ी ब्रॉड हो जाते हैं, सिंक्रोनाइज्ड ब्रेकिंग सिस्टम है। इसके अलावा यहाँ पर फ्रंट पर एलईडी लाइट्स दी गई हैं, तो जैसा आप यहाँ पर देखेंगे काफ़ी ज़्यादा ब्राइट हो जाती है। आजकल यूथ को काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है एलईडी, तो कंपनी ने यहाँ पर एलईडी लाइट्स दी हैं। इसके अलावा क्या है कि स्पेस काफ़ी ज़्यादा मिल जाता है।
सीट एक लंबी सी यहाँ पर दी गई है, जो प्रीवियस 110 सीसी में जुपिटर आता है उससे बड़ी सीट भी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और जो ये गैबरल यहाँ पर डिज़ाइन किया गया है ये पूरा बॉडी कलर में दिया गया है। ये अगर रियर से आप इसको देखेंगे टेल लैम्प को, तो यहाँ पर आई शेप्ड में इसको डिज़ाइन किया गया है। जब आप दूर से नज़र डालेंगे तो ऐसा लगेगा कि पीछे की तरफ में दो आंखें हैं और ये पीछे की तरफ में नई पूरी डिज़ाइन आ जाती है। टीवीएस की बैजिंग यहाँ पर पीछे की तरफ में दी गई है। अब जब ये फैमिली scooter है तो स्पेस भी बहुत ज़्यादा चाहिए होता है, क्योंकि फैमिली पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है, सामान लेने के लिए आ, लोग यूज़ करते हैं डेली यूज़र्स में। तो यहाँ पर क्या है कि अगर आप गैस सिलेंडर वगैरह भी रखना चाहेंगे तो गैस सिलेंडर भी रख सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर दो लीटर का एक ग्लव बॉक्स भी दिया गया है, तो यहाँ पर मोबाइल या बॉल बॉटल वगैरह कुछ भी रखना चाहें आप रख सकते हैं। और ये यहाँ पर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर क्या है कि मोबाइल चार्जिंग के लिए एक सॉकेट भी दिया गया है, तो आप चाहो तो मोबाइल वगैरह भी चार्ज कर सकते हो। यहाँ पर ये कुछ features दिए गए हैं। और क्या है कि अगर ये scooter साइड स्टैंड अगर लगा होगा तो ये scooter स्टार्ट नहीं होगा। साथ में क्या है कि जैसे ही आप साइड स्टैंड लगा होगा इग्निशन ऑन कर देते हैं तो वहाँ पर क्या है कि ये बीप करने लगेगा, यानी आपको इंडिकेट करेगा साइड स्टैंड लगा हुआ है और scooter स्टार्ट भी नहीं होगा। तो दोस्तों ये कुछ मेन features थे जो कि मैंने आपको बताए। और बाकी ये तीन कलर जो अभी तक कंपनी ने यहाँ पर रिवील किए हैं और प्राइस अभी नहीं बताया गया है, मैं डिस्क्रिप्शन में इसका प्राइस दे दूंगा जो भी कंपनी यहाँ पर इसका प्राइस बताती है। सो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगा, वीडियो पसंद है वीडियो को कर सकते हैं लाइक और चैनल पर पहली बार है चैनल को कर सकते हैं सब्सक्राइब। इसके अलावा आप लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट के लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं, motorbuddy dot co dot in हमारी वेबसाइट का एड्रेस है और आप motorbuddy इंस्टाग्राम हैंडल है उस पर भी जाके आप हमें फॉलो कर सकते हैं लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट के लिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।